हाय फॉक्स, अपने किए हुए वादे के अनुसार मैं आ गया हूं आपके सामने अपना नेक्स्ट vedio लेकर, और इस vedio में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि health insurance policy में hospital room rent capping क्या होती है। Hospital room rent capping जो कि most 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 crucial part है health insurance policy का, क्योंकि health insurance policy में hospital के room rent से ही hospital के सारे एक्सपेंसेस लिंक होते हैं।
डिटेल में बताओ, डिटेल में बताओ।
बता रहा हूं, बता रहा हूं। तीन सनसनीखेज सवालों में छुपा है hospital room rent capping का राज।
कैसा राज, कैसा राज?
कीप पेशेंस, कीप साइलेंस। तो आइए उठाते हैं इस सनसनीखेज राज से पर्दा और जानते हैं कि वो तीन सवाल कौन से हैं। पहला सवाल, health insurance policy में hospital room rent capping किस तरह से काम करती है? दूसरा सवाल, क्या health insurance policy में hospital room rent capping का होना सही है, और अगर सही है तो क्यों सही है? तीसरा सवाल, क्या health insurance policy में hospital room rent capping एक scam है?
scam है, scam है, scam है।
Get lost. तीनों सवालों का जवाब जानने के लिए मेरे इस vedio में लास्ट तक बने रहिए और मेरे channel insurance seva को अपना ढेर सारा प्यार देना ना भूलें, यानी कि channel को subscribe और Bell icon को क्लिक करना ना भूलें। Health insurance policy में hospital room rent capping को डिटेल में समझने के लिए मुझे आपको फ्लैशबैक में ले जाना होगा, और ये कहानी है मेरे दोस्त मिस्टर सिन्हा की।
मिस्टर सिन्हा 10 दिन hospital में एडमिट रहने के बाद ठीक होकर आज घर वापस लौट रहे थे। मिस्टर सिन्हा बहुत खुश थे और खुश होने की बात भी थी। 10 दिन hospital में एडमिट रहने के बाद आज वो अपने परिवार, अपने बच्चों के बीच वापस लौट रहे थे। उनके घर पर उनका बहुत बेसब्री से इंतजार हो रहा था और इधर hospital में भी जल्दी-जल्दी डिस्चार्ज की फॉर्मेलिटीज को कंप्लीट किया जा रहा था। फिर जैसे ही मिस्टर सिन्हा डिस्चार्ज स्लिप लेने के लिए रिसेप्शन पे पहुंचे, उनके हाथ में एक लंबा चौड़ा बिल थमा दिया गया था। मिस्टर सिन्हा शॉक्ड हो गए। उनकी घर जाने की सारी खुशी कुछ ही पल में तनाव में बदल गई, क्योंकि hospital में एडमिट होते समय मिस्टर सिन्हा ने अपनी कैशलेस health insurance policy का कार्ड टीपीए डेस्क पर जमा करा दिया था और मिस्टर सिन्हा पूरी तरह निश्चिंत थे। उन्हें लगता था कि hospital के सारे एक्सपेंसेस उनकी health insurance policy से कवर हो जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। Hospital का टोटल बिल था 2,40,000 रुपए और insurance कंपनी ने सिर्फ 1,50,000 रुपए ही अप्रूव किए थे। 90,000 रुपए मिस्टर सिन्हा को अपनी पॉकेट से पे करने थे।
अब सवाल ये उठता है कि जब मिस्टर सिन्हा के पास एक कैशलेस health insurance policy थी तो मिस्टर सिन्हा नब्बे हज़ार रुपये अपनी पॉकेट से क्यों पे करेंगे?
मिस्टर सिन्हा ने 3-4 साल पहले 5 लाख रुपए की health insurance policy online purchase की थी। बिना टर्म्स और कंडीशंस को पढ़े इतने साल mister Sinha policy online renew करते रहे, लेकिन ये नहीं पता चल पाया कि उनकी health insurance policy में hospital के room rent पर कैपिंग है। पता भी कैसे चलता? पॉलिसी उन्होंने ऑनलाइन परचेस की थी तो कोई एजेंट तो उनके पास था ही नहीं जो पॉलिसी के बारे में अपडेट देता।
मिस्टर सिन्हा की पॉलिसी में one percent of the sum assured की room rent पर कैपिंग थी, लेकिन अगर मिस्टर सिन्हा की पॉलिसी में one percent of the sum assured की कैपिंग भी थी तो भी मिस्टर सिन्हा नब्बे हज़ार रुपये की मोटी रकम अपनी पॉकेट से क्यों पे करेंगे? आइए इसको डिटेल में समझते हैं। मिस्टर सिन्हा ने HOSPITAL में आठ हज़ार रुपये पर डे का एक डीलक्स रूम ऑप्ट कर लिया था, जबकि मिस्टर सिन्हा की एलिजिबिलिटी थी पाँच हज़ार रुपये पर डे के रूम की। आठ हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से हुआ आठ हज़ार इंटू दस दिन HOSPITAL में मिस्टर सिन्हा एडमिट रहे, आठ हज़ार इंटू टेन यानी कि अस्सी हज़ार रुपये, और एलिजिबिलिटी के हिसाब से बनता था पाँच हज़ार इंटू टेन यानी कि पचास हज़ार रुपये। उस HOSPITAL में डीलक्स रूम जो मिस्टर सिन्हा ने ऑप्ट किया था, डॉक्टर फीस थी पाँच हज़ार रुपये पर डे, तो दस दिन का हुआ पाँच हज़ार इंटू टेन यानी कि पचास पचास हज़ार रुपये। वहीं अगर देखें तो मिस्टर सिन्हा की रूम एलिजिबिलिटी के हिसाब से पाँच हज़ार रुपये के पर डे के रूम यानी कि सिंगल प्राइवेट रूम की डॉक्टर फीस थी तीन हज़ार रुपये पर डे, और दस दिन का हुआ तीन हज़ार इंटू टेन यानी कि तीस हज़ार रुपये। अब देखते हैं nursing charges and other charges. तो उस HOSPITAL में डीलक्स रूम के नर्सिंग चार्जेस थे चार हज़ार रुपये पर डे और दस दिन का हुआ चालीस हज़ार रुपये। वहीं दूसरी तरफ देखें तो उनकी एलिजिबिलिटी के हिसाब से सिंगल प्राइवेट रूम का नर्सिंग चार्ज था तीन हज़ार रुपये पर डे और दस दिन का हुआ तीस हज़ार रुपये। अब देखते हैं सर्जरी फीस। तो मिस्टर सिन्हा की जो सर्जरी हुई थी उसका डीलक्स रूम का चार्ज था सत्तर हज़ार रुपये और एलिजिबिलिटी के हिसाब से पाँच हज़ार रुपये पर डे के रूम यानी कि सिंगल प्राइवेट रूम का चार्ज था सिर्फ चालीस हज़ार रुपये। अब ज़रा इसका टोटल करके भी देख लेते हैं। मिस्टर सिन्हा ने रूम ऑप्ट किया था अस्सी हज़ार रुपये का, डॉक्टर फीस थी पचास हज़ार रुपये, नर्सिंग चार्ज था चालीस हज़ार रुपये और सर्जरी फीस थी सत्तर हज़ार रुपये, यानी कि टोटल हुआ दो लाख चालीस हज़ार रुपये। अब देख लेते हैं एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी के हिसाब से उनको पाँच हज़ार रुपये पर डे का रूम एलिजिबल था यानी कि पचास हज़ार रुपये, डॉक्टर फीस थी तीस हज़ार रुपये, नर्सिंग चार्जेस थे तीस हज़ार रुपये और सर्जरी फीस थी चालीस हज़ार रुपये एलिजिबिलिटी के हिसाब से, और टोटल हुआ एक लाख पचास हज़ार रुपये। दो लाख चालीस हज़ार माइनस एक लाख पचास हज़ार इक्वल टू नब्बे हज़ार रुपये। यही नब्बे हज़ार रुपये का डिफरेंस मिस्टर सिन्हा को अपनी पॉकेट से पे करना था। health insurance policy में hospital room rent capping के क्लॉज के अकॉर्डिंग जैसे ही आप HOSPITAL में रूम कैटेगरी चेंज करते हैं, HOSPITAL के सारे एक्सपेंसेस उसी प्रॉपर स्टेट में चेंज हो जाते हैं। Insurance companies hospital room rent capping के केस में प्रोपोर्शनेट डिडक्टेबल क्लॉज को अप्लाई करती हैं, जिसका एक मैथमेटिकल फार्मूला है और उस फार्मूले को समझना बहुत जरूरी है। HOSPITAL का total bill into eligible room rent per day divided by opted room rent per day. अब इसमें लेते हैं हम मिस्टर सिन्हा का एग्जाम्पल। मिस्टर सिन्हा का टोटल बिल था दो लाख चालीस हज़ार रुपये इंटू उनकी रूम एलिजिबिलिटी थी पाँच हज़ार रुपये पर डे की और डिवाइडेड बाय आठ हज़ार रुपये जो रूम उन्होंने ऑप्ट किया था इज इक्वल टू एक लाख पचास हज़ार रुपये, और यही एक लाख पचास हज़ार रुपये insurance कंपनी ने अप्रूव कर दिए थे।
तो इस तरह से काम करती है health insurance policy में hospital room rent capping. अब दूसरा सवाल, क्या health insurance policy में hospital room rent capping का होना सही है? तो इस पर मेरा जवाब है कि अगर आपकी पॉलिसी तीन या चार लाख रुपए के सम एश्योर्ड की है तो आपकी पॉलिसी में hospital room rent capping का होना सही है, क्योंकि तीन या चार लाख रुपए के सम एश्योर्ड की पॉलिसी में अगर आप दस हज़ार या पंद्रह हज़ार रुपये पर डे का रूम ऑप्ट कर लेंगे और बीमारी का ट्रीटमेंट लंबा चलने वाला है तो बाकी इलाज के लिए पैसा कहाँ बचेगा। कैंसर और किडनी डिजीज़ जैसी बीमारियों में रेगुलर कीमोथेरेपी, रेगुलर डायलिसिस की ज़रूरत होती है। ऐसे में लग्जरी से ज़्यादा ज़रूरत है आपको ट्रीटमेंट मिलने की, रेगुलर ट्रीटमेंट मिलने की। और अगर आपकी पॉलिसी 10 लाख या उससे ज़्यादा के सम एश्योर्ड की है तो फिर आपकी पॉलिसी में hospital room rent पर कैपिंग नहीं होनी चाहिए। अब तीसरा सवाल, क्या health insurance policy में hospital room rent capping एक scam है? Not at all. Health insurance policy में hospital room rent capping बिल्कुल भी कोई scam नहीं है, क्योंकि कोई भी insurance policy की guideline, terms and condition IRDA के द्वारा अप्रूव्ड होने के बाद ही मार्केट में लॉन्च होती है, कस्टमर्स तक पहुंचती है। हम इसे एक हिडन डेमोन जरूर कह सकते हैं। Health insurance policy में hospital room rent capping एक प्री डिफाइंड Sub Limit है जो insurance कंपनी के द्वारा insurance पॉलिसीज में अप्लाई की जाती है लॉस फैक्टर को कम करने के लिए। अब ज़रूरत है तो इसे ठीक से समझने की। अगर आप चाहते हैं कि आपको लास्ट मोमेंट पर शॉकिंग सरप्राइज का सामना ना करना पड़े तो insurance policy खरीदने से पहले उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस को ठीक से पढ़ें, समझें और उसके बाद ही कोई insurance policy परचेज करें। अगर कोई भी टर्म्स एंड कंडीशंस आपको समझ में नहीं आ रही है तो आप अपने एजेंट से सवाल करें। पूरी तरह से निश्चिंत होने के बाद ही health insurance policy परचेज करें। मैं समझता हूं कि मेरे इस 10 मिनट के वीडियो से आपके hospital room rent capping से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे, लेकिन फिर भी अगर आपके कुछ सवाल हैं, कुछ क्वेरीज हैं तो नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरा नाम संदीप सिंघल है, मैं एक बिजनेस एंटरप्रेन्योर हूं और insurance seva डॉट कॉम का को फाउंडर हूं। Insurance seva डॉट कॉम का ऑब्जेक्टिव है अपने हर कस्टमर को हैसल फ्री क्लेम सर्विस देना। हमारे पास एक qualified and dedicated claim team है जो किसी भी insurance कंपनी से अपने हर कस्टमर का हर जेन्युइन क्लेम सेटल कराने के लिए कॉम्पिटेंट है। Thank you so much.